नमस्कार स्वागत है आप सभी का इंडिया वाइस में मैं हूँ आपके साथ सुनील चौहान देश है देश पर चड़ा आज जादी के उस सब करंग तो आपको बतादें थोड़ी देर में देश की राष्ट्रपती दोपधी मुर्मु देश को नाम सम्बोधन देंगी आपको बतादें है 67 सवतंत्रता देवस की पूर्ब संद्या पर मुर्मु देंगी संदेश उस देर मैं राश्ट्रेपती का उस्वाय कर रहे हैं हमारी देशबसी बड़े उस्षा के साथ आजादी का अमरित महस्व माना रहे हैं स्वाधिनता दिवस्व मुझे मेरे बचपन के दिनों की याद भी दिलाता है अपने गाउं के उस्कूल में स्वातंत्रत्या दिवस्व मार्व में भाग लेने की हमारी खुशी रोके नहीं रुकती थी जब त्रिरंग का फेराया जाता था तो भामें लगता था जैसे हमारी शरीर में बिजली सी दोड़ गई हो देशवक्ति के गोर्व से भरे हुए हृदय के साथ हम सब राष्ट्य धरज को सलामी देते थे तथा राष्ट्रगान गाते थे मिठाया बढ़ती जाती थी और देशवक्ति के गीत गाये जाते थे जो के दिनों तो हमारी मौन में गुझते रहते थे यह मेरा सोभाग्यो रहा है कि जो मैं स्कूल में सिख्यक बनी तो मुझे उन अनुभवों को फीर से जीने का अपसर प्राप्त हुआ जो भाम बड़े होते हैं तो हम अपने खुशी को पच्चों की तरह ब्यक्त नहीं कर पाते लेकिन मुझे विश्व से की राष्ट्य पर्व से जुड़े देश भक्ति की गेहरी भावना में तनीक भी कमी नहीं आती है सतंत्रता दिवस हमें यह याद दिलाता है कि हम केवल एक व्यक्ति ही नहीं है बलकि हम एक एसे महान जन समुदाई का हिस्सा है जो अपनी तरह का सबसे बड़या और जिवन समुदाई है यह विश्व के सबसे बड़े लगत अंत्रों के नागरिकों का समुदाई है जो भाम सोत अंत्रता दिवोष समारोह मनाते हैं तो बस्तों में हम एक मुहानलक तंत्र के नागरी खोने का उस स Means भी मनाते हैं लेकिन हमारे एक पेंचान एसे है जो इनसुमसे उपर है ओर हमारे ओ पेंचाने भारत का नागरिक होना हम सब भी समान रूप से इस महान देश के नागरिक हैं हम सब को समान अपसर और अधिकार उपलब दे तो था हमारे कर्टव्य भी समान है लेकिन ऐसा हमेशा नहीं था भारत लगतंत्र की जननी है और प्राचीन काल में भी हमारी यहां जमिनिस्टर पर लगतंत्रिक संस्थाए विद्धमन थी किन्तु लंबे समय तक चले उपनिवेशिक सासन ने उन लगतंत्रिक संस्थाओं को मिटा दिया था पंद्रह अगस्ट उनिस्स संतालिस के दिन देश ने एक नाया सोपेरा देखा उस दिन हमने विदेशी सासन से तो आजादी हासिल की है हमने अपनी नियती का निर्मान करने की स्वतंत्रता भी प्राप्त की हमारी स्वाधिनता के साथ विदेशी सासों को द्वारा उपनिवेशक को चोड़ने का दोर सुरू हुआ और उपनिवेश बात समाप्त हने लगा हमारे द्वारा स्वाधिनता के लख्यों को प्राप्त करना तो महत्त पुर्ण था ही लेकि उस्चे भी अधिक उल्लेखनिय हे हमारे स्वाधिनता संग्राम का अनोखात तरीका। महात्मा गांधी तथा अनेक असाधन एबंग दुर्दशी विभुतियां के नेत्रुत्त में हमारा राष्ट्य आंदलन अधितिय आदर्श से अनुप्राणित था। गांधी जी तथा अन्यो महानायों को ने भारत की आत्मा को फिर से जागाया और हमारी महान सभ्यता के मुल्लों का जन जन में संचार किया। भारत के जलन्त उदाहरण का अनुशन करते हुए हमारे स्वाधिनता संग्राम के आधार सिला सत्य और अहिंसा को पूरी दुनिया के उने एक राजनेतिक संगर्शोंक में सफलता पूर्वक अपनाया गया है। सतंत्रता दिवसकी पूर्व संधापर में भारत के नागरिकों के साथ एक जूठ होकर सभी ज्यांत और अग्यांत सतंत्रता से नानियों को पूत ज्यांता पूर्वक स्रधान जली और पित करती हुए। उनके असंक्य बलिदानों से भारत ने विश्चो सुमुदाय में आपना स्वाभिमान पूर्ण स्थान फीर से प्राप्त किया। मातोंगेनी हाजरा और कोनकोलता बोरुआ जैसे बिरांगोनाओने भारत माता के लिए आपने प्राण निछावार कर दिया। मा कोस्तुरबा राष्ट्रपिता महात्मागांधी के साथ कोदम से कोदम मिलाकार सथ्थाग्रह के मार्ग पर चलती रही। सरजनी नाइडू, ओमु स्वामिनातन, रमादेबी, औरुणा असब अल्ली और सुचेता क्रिपलानी जैसे उनेक महिला विपूतियों ने आपने बाद की सभी पिढ़ियों की महिलाओं के लिए आत्म विश्वास के साथ देश्तोता समाज की सेवा करने के पेरोक आदर्स प्रस्तूत किये हैं, आज महिलाओं विकास और देश्वा के हार चेत्रों में बढ़ चड़ कर योगदान दे रही हैं, तो था राष्ट्रों का गोरोव बढ़ा रहे हैं, आज हमारी महिलाओं ने ऐसे अनेक चेत्रों में आपना विश्य स्थान बना लिया है, जिन में कु हमारे देश में महिलाओं के आर्थिक स्थक्तिकरण पर विश्य स्थान दिया जा रहा है, आर्थिक स्थक्तिकरण से परिबार और समाज में महिलाओं की स्थीति मोझभूत होती है मैं सुभी देशबासियों से अग्रह करती हूँ कि वे मोहिला सक्षक्तिकरण को प्रत्मिकता दे मैं चाहूंगी कि हमारी बेहने और बेटियां साहस के साथ हार तरह की चुनोतियों का सामना करें और जीबन में आगे बढ़े मोहिला का विकास स्वाधिनता संग्राम के आदर समय सामिल है प्यारे देशबासियों सतंत्रता दिबस हमारे लिए अपने इतिहास से पुनो जुड़ने का अफसर होता है यह हमारे बर्तमान का अकलन करने और भविश्व की रहा मनाने के बारे में चिंतन करने का अफसर भी है आज हम देख रहे हैं कि भारत ने ना के बोल विश्व मंच पर अपना यथाचित स्थान बनाया है बलकि अंतरास्ट्य व्यवस्ता में अपनी प्रतिष्ठा को बढ़ाया भी है आपनी जात्राओं और प्रभासी भारतियों के साथ बाच्चित के दोरान मैंने आपने देश के प्रती उनमें एक नाया विश्वास्त था गोर्व का भाब देखा आये भारत पूरी दुनिया में विगास की लख्यों और मानुवियो सहयोक को बढ़ावा देने में मत्तप्ण भूमी का निभारा आये भारत ने अंतरास्ट्य मंचपर अग्रणी स्थान बनाया है तथा G20 देशों की अध्यक्यता का दाइत्य भी संबाला है चुंकि G20 समुहों दुनिया की दो तिहाई जनो संख्या का प्रतिनिद्ध्यों करता है इसलिए ये हमारे लिए वशिक प्राथमिकताओं को सही दिशा में ले जाने का एक अधित्य अवसर है G20 की अध्यकता के माध्धम से भारत ब्यापार और बीद के चेत्रों में हो रही निर्नोयों को न्याय संगत प्रगती की और ले जाने में प्रयाश रोत है ब्यापार और बीद के अलावा मानो विकास से जुड़े विशोयभी कार्यों सुची में सामिल किये गे है एसे केई मुद्धे जो पूरे मारवता के लिए महत्त पुण है और किसी भोगलिक सिमा से बंधे हुए नहीं है मुझे विश्वासे की भारत के प्रभावी नेत्रुत्तों के साथ G20 के सद्दस्देश उन मर्चमपर उपयोगी कारवाई को आगे बढ़ाएंगे भारत की G20 की अध्यक्ता में एक नई वात ये है कि डिपलोमासी को जमीन से जोड़ा गया है एक अंतरास्टे और आज नहीं गतिविदी में लोगों की भागीदारी को प्रशाहित करने के लिए आपनी तरह का पहला अविजान चलाया गया है उधारन के लिए एदेखकार मुझे अच्छा लगा कि स्कूलों और कोलेजों में G20 से जुड़े विशयोपर आयोजित की जा रही गोती विधियों में विद्धाती उस्षाह पूर्वग भाग ले रहे है G20 से जुड़े कार्यक्रों के बारे में सभी नागोरिकों में बहुत उस्षाह देखने को मिल रहा है प्यारे देशबासियों सवसक्तिकरण की भावना से युक्त इस उस्षाहों का संचार आज संभव हो पाया है क्योंकि हमारा देश सभी मर्चों पर अच्छे प्रगती कर रही है मुश्किल दोर में भारत की और्थ ब्यवस्ता ना केवल समत सिध हुई है बलकि दूसरों के लिए आशा का श्रोत भी बनी है बिश्व की अधिकांग्स अत्त व्यवस्ताएं नाजुक दोर से गुजर रही है बजशिक महामारी के कारण हुई आर्थिक संकर से बिश्व समधाय पूरी तरह बाहर नहीं आपाया था कि अंतरास्ट्य पटल पर हो रही गोटनाव से अनिश्चितता का बातावरण और गंभीर हो गया है फिर भी सरकार कठीन परिश्थितियों का अच्छी तरह सामना कारने में सक्ष्यम रही है देश ने चुनतियों को अपसर में बदला है और प्रभावसाली जीडीपी ग्रोथ भी दर्च की है हमारे अन्नदाता किसानों ने हमारे आर्थिक बुरुधी में महत्तपुण जोगदान दिया है राष्ट्रो उन कारणी है बश्चिक स्थर पर मुद्रा स्पिती यानि इंफ्लेशन चिंता का कारण बनी हुई है लेकिन सरकार और इजर बेंक इस पर काबू पाने में सफल रही है सरकार ने जन समान्य पर मुद्रा स्पिती का अधिक प्रभाव नहीं पढ़ने दिया है और साथ ही गरीबों को डापक सुरका कबज भी प्रदान किया है बश्चिक आर्थिक विगास के लिए दुनिया की निगाहे आज भारत पर टिकी हुई है आज भारत विश्य की पांच मी सबसे बड़ी और्थवेवस्ता बन गया है विश्य में सबसे तेजी से बढ़ रही बड़ी और्थवेवस्ता के रूप में भारत विश्य की तीसरी सबसे बड़ी और्थवेवस्ता बनने की और अग्रसर है हमारी आर्थिक प्रगती की इस जात्रा में समावेशी विकास पर जोर दिया जा रहा है निरंतर हो रही आर्थिक प्रगती के दो प्रमुक आयाम है एक और बेवसाय करना आसान बना कर और रोजगार के अपसर पेदा करके उद्यम सिल्ता की संस्कूती को बढ़ावा दिया जा रहा है दूसरे और जो रुरतमंदों की सुहायोता के लिए विविन्य चेत्र में पोहल की गई है तो था ब्यापक्स्तोर पर कोईलानकारी कार्यक्रम चलाया जा रहा है बंचितों को बरियता प्रदान करना हमारी नीतियों और कार्य के केंद्र में रहता है परिणाम सरूप पिछले दोसक में बेड़ी संख्या में लोगों को गरीवी से बाहर निकलना संभव हो पाया है इसी प्रकार आदिवसियों की स्तीती में सुधार लाने और उन्हें प्रगती की यात्रा में सामील करने है तो बीशेश कार्यक्रम चलाया जा रहा है मैं अपने आदिवसि भाई बेहनों से अपिल करती हूँ की आप सोब आपने परोंपराओं को समरूत करते हुए आधनिकत्य को अपना है मुझे ये जानकार खुशी हुई है कि आर्थिक विकास के साथ साथ मानुविकास समंधी स्वरकारों को भी उच्चो प्रात्मिकता दी जा रही है मैं एक सिख्चक रही हूँ इस नाते भी मैंने ए समझा है कि सिख्चा समाजिक सशक्तिकरण का सबसे प्रभावी माज़्ध में बस 2020 की राष्ट्य सिख्चानेती से बदलावाना शुरू हो गिया है विभिन्नस्तोरों पर विद्धार्थियों और सिख्चा बितों के साथ मेरी बात जीत से मुझे ज्यानत हुआ है कि अध्योयन की प्रक्रिया अधिक फ्लेक्सिबल हो गया है इस दूर्दोसी निती का एक प्रमुक उद्देश प्राचिन मुल्लों को आधुनिक कोशल के साथ जोड़ना है इससे आने वाली बर्षा में सिख्चा के छेत्र में अभूत पूर्फ परिवर्पतन होंगे और परिणाम स्वरूप देश में एक बहुत बड़ा बदला दिखाई देगा भारत की प्रगती को देशबासियों विशेशकार जुबा पिढ़ी के सोपनों से सक्ति मिलती है विकास के अनन्त संभा बनाएं देशबासियों की प्रतिख्खा कर रही है स्टाटाप से लेकर खेल कुट्तोक हमारी जुबाओं ने उत्कुरुष्टाता के नई आसमानों की उडान भरी है आज के नई भारत की महत्ता कांखाओं के नई खीतीज असीम है भारतियों अंतरिक अनुसंदान संगठन नई उंचाई को छू रहा है और ने चंद्रजान्त्री लॉंच किया है जो चंद्रमा की कख्या में प्रवेश कर चुका है और कार्योक्रम के अनुसार उसका बिक्रम नामक लेंडर तो था प्रग्यान नामक रोभर अगले कुछ ही दिनों में चंद्रमा पर उत्रेगा हम सभी के लिए वह गोर्व का घ्यो पारयोक्रम के लिए केवल एक सीड़ी है हमें बहुत आगे जाना है अंतरिक अभिज्यान में ही नहीं बलकि धर्ति पर भी हमारे वज्यानिक और टेक्नोलोजिस्ट देश का नाम ब्रोशन कर रहे हैं अनुसंदा नबाचार तो था उद्ध्यम सेलोता को बढ़ावा देने के लिए आगले पांच बोर्शों में पच्चा सज्जार करोर रूपयाज की रासी के साथ स्वरकार द्वारा अनुसंदा नाशनाल डिशर्च फाउंडेशन स्थाप्रित के आ जा रहा है यह फाउंडेशन हमारी कोलेजों विश्चो बिद्धालोयों और उनुसंदान केंद्रों में रिशर्च एपंग डेवलोट्मेट को आधार प्रोदान करेगा उन्हें विक्सीत करेगा तो था आगे ले जाएगा प्यारे देशपासियों ग्यान भी ग्यान में उत्कृष्टता प्राप्त करना ही हमारा लख्यों नहीं है बलके हमारा लिए यह मानवता के विकास के साधन है एक छेत्र जिस पर पूरे बिश्चों के बग्यानिकों और नीती निर्माताओं को और अधिक तत्पता से ध्यान देना चाहिए ओ है जोलवायू परिवर्तन हाल के बर्षों में बड़ी संख्या में एस्टिम उयदार इभेंस हुई है देश के कुछ हिस्चों में और साधन बाड का सामना करना पड़ा है कुछ स्थान सुख्य की मार जिलते है इन सोब का एक प्रमुक कारण गलोबाल वर्मिन को भी माना जाता है अधह परियाब्रण के हीत में स्थानियों राष्टियों तो था बजशिक्स्तर पर प्रयास कारना अनिवारियों है इस संधर में ए उलखनियों है की रीनिवेबुल इनर्जी के छेत्रों में हमने अभूद पूर्ब लख्यों को प्राप्त किया है अंतराष्टियों सोर ओरिया अभियान को भारत ने नेत्रुत्त प्रदान किया है अंतराष्टियों प्रतिवध्यताओं को पूरा करने में हमारा देश अग्रणी भूमे का निभा रहा है बिश्चो समुदाय को हमने लाइप यानि लाइप स्टाइल पर इन्वर्मेंट का मंत्र दिया है घटनाई सभी पर असर डालती है लेकिन गरीब और बंचीद वर्गों के लोगों पर उनका और अधिक प्रभाप पड़ता है सहरों और पहाडों छेत्रों के जलवाई परिवर्तन की ठीतियों का सामना करने के लिए विशेश रूप से सक्ष्यम बनाने की आवश्यक्ता है मैं एक कहना चाहूंगी कि लोब की संस्कृति दुनिया को प्रकृति से दूर करती है और आप हमें एह एहसास हो रही है कि हमें आपनी जोड़ों की और लोटना चाहिए आज भी उनेक जनजातियों समूदा एसे है जो प्रकृति के बहुत करीब और प्रकृति के साथ सोहार द्वाना कर रहते हैं उनकी जीवन मुल्नोwen और जीवन सोयली क्लाइमेट अक्सन के छेत्रों में उमिल्लों सिख्या परदान करते हैं जनजात्यों समुधायों के लोग प्रकृती को माता समझते हैं् तो था उसकी सभी सुन्तानों और बनसपत्यों और जिवो जन्तों के प्रती सुहनभती रखते हैं कभी-कभी दुनिया में हमदुर्दी की कमी मैसूस होती है लेकिन इतिहास साक्य है कि इसे दर केवल कुछ समय के लिए ही आते हैं क्योंकि कोरुणा हमारा मूल सभाव है मेरा उनुगव है कि मुहिलाएं हमदुर्दी के महत्तों को और अधिक गेराई से महसूस करती हैं और जो मानवता अपनी रहा से भटकती है तो वे सही रास्ता दिखाती हैं हमारे देश ने नई संकल्प के साथ अम्रुद काल में प्रवेश किया है तो था हमें भारत को बर्ष दो हजार संतालिस्तों एक विख्षित राष्ट्र बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं आए हम सभी आपने संभिधनिक मुल्क तव्यों को निभाने का संकल्प ले तो था व्यक्तिगोत और सामुहिक गोतिविधियों के सभी छेत्र में उतकुर्ष की और आगे बढ़ने का सतत प्रियास करें ताकि हमारा देश निरंतर उन्नती कात्ते हुए कर्मडथा तो थे वालबधियों की ने उच्चाईयों हासिल करें प्यारे देश बासियो हमारा संभिधन हमारा मार्ग दर्शक दोस्ताव में जे संभिधन की प्रस्तावना में हमारे स्वाध erिम शोंगर्याम आदर स समाही थे आए हम अपने राष्ट्र निर्माताओं के सुपनों को साकार करने के लिए सोधवाप और भाईवचारे की भावना के साथ आगे बढ़े सतंत्रता दिवस की पूर्व संधापर में पुनों आप सब को विशेश रूप से सिमाओं की रख्या करने वाले सेना के जबानों अंतरिक शुरुक्या प्रदान करने वाले सभी बोलों एवंग फूलिस के जबानों तो था दुनिया के विभिन्नों हिस्चों में रहने वाले प्रवासी भारतियों को बधाई देती हूँ, सुभी प्यारे देश भासियों को बहुत बहुत सुबकामनाई, धन्यवाद, जय हिन, जय भारत साथी उन्हों ने कहा कि आज दुनिया की नजर भारत पर टिकी हुई है, साथी उन्हों ने कहा कि आज हरशेत्र में भारत उचाईयब पहुंच रहा है, इसके साथी उन्हों ने कहा कि लगातार 2047 तक हमें भारत को एक विक्सित रास्ट बनाना है, साथी उन्हों ने कहा कि भ